हेलो बच्चों, let's see this question. So the question is saying bark includes. तो बेटा बार्क जो होता है इट बेसिकली इंक्लूड या बना हुआ होता है ये periderm, periderm plus secondary phloem से, Secondary phloem से, ये इनसे मिलके बना हुआ होता है, ठीक है। वेस्कुलर टिश्यू के, वेस्कुलर कैम्बियम के जस्ट बाहर जितना भी अमाउंट प्रेजेंट होता है वो क्या बनाता है, बार्क बनाता है, ठीक है। बार्क जो होता है एक तरीके से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, ठीक। तो अब देख लेते हैं यहाँ पे Periderm के अंदर क्या क्या आता है। तो बेटा Periderm जो है वो तीन चीज़ों से मिलकर बना हुआ होता है, ठीक है, तीन चीज़ों से मिलकर बना हुआ होता है। And these three tissues are phellem, outer से मैं ले रही हूँ, phellem जो है outer, then we have phellogen middle, and then we have phelloderm, phelloderm. Normal name देख लीजिए इनको, phellem को बोलते हैं कॉर्क, ठीक है, ये कॉर्क कहलाता है। Phellogen is known as cork cambium, cork cambium. So basically this cork cambium और phellogen give rise to phellem and phellogen. ये ही क्या होता है, बनाता है किसको, phellem एंड phellogen को, ठीक है। आउटर की तरफ किसको बनाता है ये, phellem को, और इनर की तरफ किसको बनाता है ये, Phelloderm को, ठीक है। Phelloderm की बात करें अगर तो phelloderm is also known as secondary cortex, secondary cortex के नाम से जानी जाती है ये, ठीक है। तो आ, क्या है हमारे पास, cork cambium, secondary cortex, cork, ये तीन चीजों में मिलाकर क्या बनाती है, Periderm बनाती है, ठीक है। ये तीन चीजें Periderm बनाती है और Secondary phloem को मिला के जो बनता है, ठीक है, इसको मिला के जो बनता है उसे हम लोग कहते हैं बार्क, ठीक है। This makes the bark of plant, ठीक है। आपने देखा होगा ट्री पे एक टिश्यू टाइप ऑफ निकला हुआ होता है, बाहर से रप्चर्ड होता है, बहुत हार्ड होता है दिखने में, that thing is called bark, ठीक है। तो बार्क किसकी मिली होती है, Periderm एंड Secondary phloem की। So A is the right answer, cork, phellogen, phelloderm, secondary phloem is the right answer. तो ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Periderm ओनली नहीं बेटा, Secondary phloem होना चाहिए था, तो बी इसलिए गलत है। सी सेइंग Secondary xylem, तो Secondary xylem नहीं इंक्लूड होता है बेटा, वेस्कुलर कैम्बियम के जस्ट बाहर वाला हर चीज़ इंक्लूड होता है, तो वेस्कुलर कैम्बियम के अंदर आ जाता है हमारा Secondary xylem, तो ये तो गलत हो जाएगा। Secondary xylem फिर से आ रहा है, Cambial ring भी आ रहा है, तो secondary xylem and cambium ring both are not the part of bark, तो हम डी को भी कट कर देंगे। Right, A is the right answer. I hope आपको समझ में आया होगा। Best of luck.